एक्टर श्री देवी किसी पहचान की मौताज नहीं है, अपने दौर में उन्होंने कई बेमिसाल फिल्में की, जिसने उन्हें अलगी पहचान दिलाई, लेकिन साल 2018 में श्री देवी की अचानब कोई मौत की बात से हर कोई हैरान रहे क्या था। हर कोई बस ये जाननी के लिए बेताब था कि आखिर उनका निधन कैसे हुआ, तो अब पास साल बाद इस राद से परदा उठ गया है और फिल्मेकर बोनी कपूर ने खुद श्री देवी के निधन का कारण जग जाहिर किया है। इस कारण श्री देवी को ब्लैक आउट होते थे, एक इंट्रोव्यू में बोनी कपूर ने कहा कि श्री देवी की मौत नैचरल नहीं बल्कि एक्सिडेंटल दे थी। पर रहा है क्योंकि भारतिय मीडिया का बहुत जादा दवाब था और उन्हें पता चला कि इसमें कोई बेमानी नहीं थी। इसे गुजरा जिसमें लाई डिटेक्टर टेस्ट और अन्य सभी चीजें शामिल थी और फिर निश्यत रूप से जो रिपोर्ट आई उसमें स्पस्ट रूप से कहा गया कि यह अकस्मिक था। बता दे की श्रीदेवी की 24 फरवरी 2018 को दुबाई के एक होटल में बाटब गे डूबले से मौत हो गई की पोस्ट मॉटम रिपोर्ट में श्रीदेवी की मौत का कारण एक्सिडेंटल ड्राउनिंग बताया गया था। ऐसी ही खबरों को विस्तार से जानने के लिए आज ही हमारे चैनल JBT Entertainment को सब्सक्राइब करें मुझे आनी मांची पाने को दीज़े जाज़त नमस्कार।